तो अगला टॉपिक है हमारा naming of bicyclo compound पहले तो bicyclo होते क्या है उसको समझते हैं naming of bicyclo compound bicyclo compound तिक ही मेरे लिए ये होता है एक cyclic compound monocyclic सहीए अगर दो cycle को एक साथ मिला दिया जाए इधर देखो सामने तो दो cycle को अगर एक साथ मिला दिया जाए तो कितने bridge carbon atom generate होंगे दो तो bicyclo क्या लाएगा यानि two cyclic attach on two corners and generate two bridge carbon atoms are called bicyclo compounds तो इसे हम क्या बोलेंगे bridge carbon atoms या bridge atoms तो bicyclo compound में क्या होगा कितने bridge carbon atom होंगे two तो दिखी रहा है दो cyclic है और हमारे पास bicyclo है तो इसकी IUPAC naming क्या रहेगे IUPAC naming इसको हम कैसे देखेंगे इसकी definition लिखना चाहे है तो लिख सकते हैं तू साइकल अटेस्ट अन टू कॉर्नर आटर अटर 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 ब्रिज हैड ब्रिज हैड कारबन इजी है पक्का तो नेमिंग कैसे करेंगे हम इनकी नेमिंग की अगर बात करें तो ध्यान से दिखिए मैंने कुछ एक्सामपल ले रहा हूँ यह कितने साइकल है दो इस मेंने फ्लूड़ा सा और बड़ा दिया अभी तक यह कितने SIECLE है दो या टीन सारी अभी तक तो कितने है एक यह मैंने ब्रिज हैड लिया और यहाँ पर ऐसे अटेज कर दिया तो bridge carbon कौन से है bridge carbon एक है ये और एक है ये पक्का दो bridge carbon है तो ये bi-cycle है या tri-cycle है bi-cycle है दो bridge carbon है इस bridge cycle के एक तरफ कितने atom है इस तरफ दो एक और दो इस तरफ कितने है तीन और इस तरफ कितने है एक तो एक तरफ दो तो एक तरफ तीन और एक तरफ एक, टोटल कितने अटम है, तीन, दो पांच, और एक छे, साथ, आठ, आठ, आठ एटम है, तो इसका नाम सिंपल वैसे ही चलेगा, बाई साइक्लोस, यह है, ब्रैकेट बनेगा, कॉर्णर में कितने अटम है, उसको डिक्रीजिंग ओर्डर मे 3, 2, 1, डिक्रीजिंग ओर्डर में, बाई साइक्लोस, 3, 2, 1, और टोटल कितने अटम है, आठ, यानि ओक्टेन, कोई दिक्कत नहीं है, बस इसको ध्यान में रखना, तो अगर किसी ने इसका नाम पूछा मुझे, तो साइक्लोस है, लेकिन अगर इसका नाम पूछा, एक्जाम्पल फॉस्ट, एक्जाम्पल सेकेंड, यहां इस बात का ध्यान रखेंगे, डिक्रीजिंग ओर्डर, डिक्रीजिंग ओर्डर, यहां इस बात का ध्यान रखेंगे, एक, दो, तीन, नहीं, एक तरफ कितने है, दो, दो, और एक तरफ कितने है, एक है, तो बाई सा साइक लो तो लिखना ही पड़ेगा कि टू कॉमा टू कॉमा वन दो दो चार पांच छे साथ हैप टैन यस और अगर यही एक्जाम्पल कुछ इस तरह से होता तो नाम क्या होता वाइस साइकलो टू कॉमा टू और एक तरफ कितने है जीरो देखो है नी तो जीरो को क्या लिखना ज़रूरी है वाइस साइकलो में तीनो वैलिउस लिखनी ज़रूरी है बहले ही जीरो हो हेक्जेन हेक्जेन आरी ये बात समझ में तो चलिए कुछ और एक्जामपल आपके लिए क्या अंसर होगा इसका पहले तो बाई साइक्लो लिख लो इस तरफ दो इस तरफ दो और इस तरफ एक बाई साइक्लो टू कॉमा टू कॉमा वन दो दो चार पांच छे साथ हैप टेन इसका नाम क्या होगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस तोटल दस है वो तो लेकि एक तरफ कितने हैं चार और एक तरफ कितने हैं चार तो बाई साइक्लो लिख लोगा फोर कॉमा फोर कॉमा जीरो डेकेन सही है, बहुत असान है, एक एक्जामपल आपके लिए इसका नाम क्या होगा बाई साइक्लो बनावें इसको बाई साइक्लो फोर कॉमा फ्री कॉमा जीरो चार तीन साथ आठ नो, नो है नोने लिखें इसको आपको सौंझ में आगया है, अच्छे से किसी को कुछ पूछना है तो सिंपल सा है अब मैं आपको बता दू, यह हमारे सिलिबस में नहीं है तो फिर हम क्यू पढ़ रहे हैं, कभी किसी रियाक्शन के अंदर इसको यूज कर लिया जाता है तो वो आईउपेसी ने आईडिया होना चाहिए कि किस तरह के बाई साइक्लों कंपाउंड है लेकि इनकी नेमिंग हमारे सिलिबस में नहीं है अगला हमारे लिए क्या होगा नेमिंग ओफ इस्पाइरो कंपाउंड नेमिंग ओफ इस्पाइरो कंपाउंड कंपाउंड हरिंग डालीजी नेमिंग ओफ इस्पाइरो कंपाउंड